नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह मार्च, सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आम जनता को सस्ती चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराने की प्रतिबद्धता जताई है। उन्होंने कहा कि Ayushman Bharat health infrastructure mission न केवल नए अस्पतालों को जन्म दे रहा है, बल्कि एक नया और पूर्ण स्वास्थ्य पारिस्थितिकी तंत्र भी बना रहा है। पीएम मोदी ने स्वास्थ्य क्षेत्र में बजट के बाद एक वेबिनार को संबोधित करते हुए कहा कि चिकित्सा उपचार को सस्ता बनाना सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता रही है। आयुष्मान भारत और जन औषधि योजनाओं ने गरीबों और मध्यम वर्ग के रोगियों के एक लाख करोड़ रुपए से अधिक की बचत की है। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje ने कहा है कि पिछले तीन साल से मेरे भक्ति दर्शन को न जाने क्यों शक्ति प्रदर्शन का नाम दिया जा रहा है, जबकि मैं तो हमेशा से आठ मार्च को मेरा जन्मदिन मनाती हूँ। इस बार होली की वजह से सालासर बालाजी में चार मार्च को ये कार्यक्रम रखा है। वे रविवार शाम को श्याम दर्शन करने के बाद मीडिया से बात कर रही थी। मंदिर में दर्शनों के बाद श्याम मंदिर कमेटी के अध्यक्ष प्रताप सिंह चौहान व मंत्री श्याम सिंह चौहान ने राज्य का स्वागत किया। इस दौरान पूर्व मंत्री यूनुस खान और अशोक परनामी व विधायक राजपाल शेखावत सहित कई लोग मौजूद रहे। होलिका दहन छह को है या सात को, इसको लेकर शहरवासी असमंजस में हैं। ज्योतिषाचार्य पंडित शंभूलाल शर्मा ने बताया कि छह मार्च को प्रदोष वेला छह बजकर अड़तीस मिनट से रात के नौ बजकर पांच मिनट तक होलिका दहन होगा और सात मार्च को धुलंडी या रंग खेला जाएगा। इधर होली को लेकर बाजार सजा हुआ है। होली के लिए तरह तरह के कार्टून पात्र, पिचकारियां, मुखौटे बाजार में उपलब्ध हैं। इसके साथ खुशबूदार हर्बल गुलाल की काफी डिमांड है। शॉपकीपर प्रेमचंद्र लखेरा ने बताया कि बाजार में इस तरह के पटाखे भी इस बार आए हैं, जिन्हें जलाने पर हवा में गुलाल उड़ेगी। अमिताभ बच्चन हैदराबाद में शूटिंग के दौरान घायल हो गए। उन्होंने सोमवार को अपने ब्लॉग पर इस बात की जानकारी दी। अमिताभ अभी मुंबई में अपने घर पर आराम कर रहे हैं। अमिताभ बच्चन प्रभास फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं। एक एक्शन सीन के दौरान उनकी पसलियों में चोट आई है। हैदराबाद में चेकअप के बाद अमिताभ को मुंबई भेजा गया। अमिताभ बच्चन ने अपने ब्लॉग में लिखा, रिब केज में मांसपेशी फट गई है, शूटिंग को रद्द कर दिया गया है। बिग बी ने लिखा, जब तक मैं ठीक नहीं हो जाता तब तक के लिए सारा कामकाज बंद कर दिया गया है। राजसमंद में पुष्टि मार्ग के तृतीय पीठ श्री द्वारकाधीश मंदिर कांकरोली में होली से एक दिन से पूर्व चौरासी खंभ व राल के दर्शन में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी। देश भर में फागोत्सव के कई रंग देखने को मिलते हैं, लेकिन राजसमंद के श्री द्वारकाधीश मंदिर कांकरोली की बात ही कुछ और है। यहाँ फागोत्सव के दौरान चौरासी खंभ व राल के दर्शन कर श्रद्धालुओं को वर्ष भर से इंतजार रहता है। यहाँ फागोत्सव के दौरान चौरासी खंभ व राल के दर्शन का श्रद्धालुओं को वर्ष भर से इंतजार रहता है। फागोत्सव के तहत मंदिर में अलग-अलग मनोरथों में शामिल होने के लिए श्रद्धालु राजस्थान ही नहीं बल्कि महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश से भी यहाँ बड़ी तादाद में पहुंचते हैं।
सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग की ओर से पेंशनर्स को मिल रही पेंशन का सत्यापन कराने में टोंक प्रदेश में दूसरे स्थान पर है। वहीं सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग की संचालित सौ से ज्यादा विभिन्न योजनाओं में विभाग की प्रोग्रेस रिपोर्ट के मामले में भी टोंक राजस्थान में टॉप टेन जिलों में शामिल है। सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग की योजनाओं के माध्यम से लोगों को हर महीने पाँच सौ से दो हजार रुपए तक की पेंशन दी जाती है। जालौर जिले के बिशनगढ़ थाना क्षेत्र में अज्ञात आरोपियों ने स्कूटी सवार युवक की आंखों में मिर्च पाउडर डालकर सोने चांदी के गहने लूट लिए। बैग में साढ़े सात तोला सोने के जेवर और 800 ग्राम चांदी के जेवर थे। पीड़ित महेश कुमार ने बताया कि उसकी मंडवाला में ज्वेलरी की दुकान है। वह दुकान से गहने लेकर बिशनगढ़ होते हुए जालौर की तरफ जा रहा था। इस दौरान अज्ञात व्यक्तियों ने पीछे से आकर चेहरे पर मिर्ची पाउडर डालकर धक्का दे दिया। जैसे ही उसने संभलने का प्रयास किया, आरोपियों ने गहनों का बैग लूट लिया। राजस्थान में इस साल के आखिर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक गलियारों में तैयारियां शुरू कर दी गई है। वहीं चुनाव आयोग के निर्देश के बाद अब प्रशासनिक स्तर पर भी चुनावी तैयारियां शुरू हो गई है। विधानसभा चुनाव संपन्न कराने के लिए चुनाव आयोग ने कर्मचारियों की सूची मांगी है। करीब पैंतीस कॉलम के फॉर्मेट में कर्मचारियों के नाम के साथ ही उनको किसी तरह की गंभीर बीमारी की सूचना जल्द ही उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। जयपुर के विद्याधर नगर के भैरव सिंह शेखावत स्टेडियम में रविवार को आयोजित जाट महाकुंभ में लाखों की संख्या में प्रदेश भर से जाट समुदाय के लोग जयपुर पहुंचे। हजारों वाहनों से आए लोगों की मोबाइल ऑन होने से नेटवर्क एक बार तो जाम हो गया। इसकी बड़ी वजह ये रही कि ऑनलाइन वीडियो सबसे ज्यादा अपलोड किए गए। वहीं महाकुंभ में जाट समाज ने एक बार फिर विद्याधर नगर सेक्टर चार में प्रस्तावित जमीन आवंटन का मुद्दा उठाया। ताराचंद चौधरी ने सरकार के मंत्रियों को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि समाज बंधु तीन चार बार कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा व मंत्री लालचंद कटारिया की मार्फत अपनी बात सरकार तक पहुंचा चुके हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही। राजस्थान सरकार के शांति एवं अहिंसा विभाग की ओर से उदयपुर में 9 एवं 10 मार्च को राष्ट्र स्तरीय कौमी एकता कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा ने कार्यक्रम के सफल आयोजन के लिए अधिकारियों को दायित्व सौंपे हैं। कार्यक्रम में देश भर से सांप्रदायिक सौहार्द एवं समरसता के क्षेत्र में कार्य करने वाले व्यक्ति एवं संस्था प्रतिनिधि सम्मिलित होंगे। देश में पिछले नौ वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दोगुनी होकर एक लाख बहत्तर हजार रुपये हो गई है। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय की ओर से जारी नवीनतम आंकड़ों में ये जानकारी दी गई। वित्तीय वर्ष 2014-15 के दौरान देश में प्रति व्यक्ति आय छियासी हजार छह सौ सैंतालीस रुपये थी। एनएसओ ने कहा कि प्रति व्यक्ति आय में मामूली रूप से लगभग निन्यानवे प्रतिशत की वृद्धि हुई है। साथ ही कहा कि असमान आय वितरण एक बड़ी चुनौती बनी हुई है। राजस्थान में अलवर शहर के दाऊदपुर रेलवे फाटक पर आज ईंटों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली का हुक टूट जाने से फंस गई, लेकिन गनीमत ये रही कि रेलवे के अधिकारियों और कर्मचारियों की सूझबूझ से से हादसा टल गया। दाऊदपुर फाटक बंद होने वाला था और तभी ईंटों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली निकाल रहा था। तभी रेलवे ट्रैक पर अचानक ट्रैक्टर ट्रॉली का हुक टूट गया और ट्रैक्टर से ट्रॉली अलग हो गई। ये सब देखकर ट्रैक्टर चालक ट्रॉली को मौके पर छोड़कर फरार हो गया। इस दौरान रानीखेत एक्सप्रेस रेलगाड़ी आ गई।
मासलपुर शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत रविवार को मासलपुर बाजार में खाद्य निरीक्षकों की टीम पहुंची। टीम के सदस्यों ने एक दुकान से सैंपल लेने की कार्यवाही की। इस दौरान बाजार में मिठाई और किराने की दुकानें बंद हो गई। ऐसे में खाद्य निरीक्षकों की टीम अन्य दुकानों से सैंपल लेने की कार्यवाही नहीं कर सकी। रविवार को मासलपुर बाजार में खाद्य निरीक्षक जगदीश प्रसाद गुप्ता, विजय सिंह व सहायक कर्मचारी गोविंद माली पहुंचे। यहां खाद्य सामग्री की शुद्धता जांचने के लिए एक दुकान से सैंपल लेने की कार्यवाही शुरू की गई। इसकी सूचना मिलते ही मासलपुर के बाजार में धड़ाधड़ दुकानें बंद होती चली गई। बेमौसम तेज बारिश और ओलावृष्टि से रबी फसलें चौपट हो गई है। रविवार को किसान खराब फसलें लेकर बाड़मेर जिले कलेक्ट्रेट पहुंचे। उन्होंने एडीएम को ज्ञापन देकर उचित मुआवजा दिलाने की मांग की। किसानों का कहना है कि अचानक आई तेज बारिश व ओलावृष्टि ने सब कुछ तबाह कर दिया। पकी पकाई फसलें नष्ट हो गई। हमारी मांग है सरकार उचित मुआवजा दे। वहीं एडीएम सुरेंद्र कुमार ने कहा कि जिला कलेक्टर लोकबंधु ने रात को एसडीएम व स्थानीय प्रशासन को निर्देश दिए थे कि खराबे का सर्वे करवाकर रिपोर्ट बनाकर भेजे। सवाई माधोपुर के सरकारी अस्पतालों में जल्द ही डॉक्टर्स व अन्य कर्मचारियों की ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज हो सकेगी। कोरोना काल में बायोमेट्रिक मशीन खराब हो गई थी, जिसके बाद इन मशीनों को लंबे समय तक सही नहीं करवाया गया था। कोरोना काल के समय से अस्पतालों में बायोमेट्रिक हाजिरी की व्यवस्था बंद कर दी गई थी। इसके बाद सवाई माधोपुर के कई अस्पताल कार्यालयों से मशीनों को हटा दिया गया था। अब हेल्थ डिपार्टमेंट ने फिर से बायोमेट्रिक मशीन से हाजिरी करवाने की कवायद शुरू की है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।